प्याज export पर बैन लगे डेढ़ महीने का समय बीत चुका है, लेकिन अब भी महाराष्ट्र के किसानों को कोई राहत नहीं मिली है। न तो केंद्र सरकार ने निर्यात बंदी खत्म करने का फैसला किया और न तो महाराष्ट्र सरकार ने ही कोई आर्थिक मदद दी। किसानों को उम्मीद थी कि 2023 की तरह ही सरकार दाम कम होने की वजह से कुछ न कुछ आर्थिक मदद जरूर देगी। राज्य के उप मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस ने पीयूष गोयल मिलकर यह भरोसा दिलाया था कि किसानों के हित में कोई न कोई फैसला होगा, लेकिन नहीं हुआ। अब हालात यह हैं कि एक बार फिर राज्य की मंडियों में प्याज का दाम अपने न्यूनतम स्तर पर चला गया है। महाराष्ट्र एग्रीकल्चरल मार्केटिंग बोर्ड ने बताया कि आज 25 जनवरी को ही चार मंडियों में न्यूनतम दाम एक रुपये किलो हो गया है। निर्यात बंदी के बाद से ही राज्य के किसान सरकार से सवाल पूछ रहे हैं कि जब दाम बढ़ रहा था तब निर्यात बंद हो गया, अब दाम इतना कम हो गया है कि लागत भी नहीं निकल पा रही है। अब क्यों नहीं सरकार निर्यात खोल देती है? सरकार क्या चाहती है कि किसान एक रुपये किलो के भाव पर प्याज बेचें या फिर खेती करना बंद कर दें। महाराष्ट्र कांदा उत्पादक संगठन के अध्यक्ष भारत दिघोले का कहना है कि सरकार न जाने किस वजह से हाथ धोकर किसानों के पीछे पड़ी हुई है। वो अगस्त 2023 से ही प्याज पर कोई न कोई प्रतिबंध लगा रही है, जिससे किसानों की कमर टूट गई है। महाराष्ट्र एग्रीकल्चरल मार्केटिंग बोर्ड से मिले आंकड़ों के अनुसार 25 जनवरी को सोलापुर मंडी में रिकॉर्ड एक लाख चवालीस हजार आठ सौ एक क्विंटल प्याज की आवक हुई। इसकी वजह से यहां पर न्यूनतम दाम एक सौ रुपये क्विंटल रह गया। इसी तरह से अहमदनगर में चौरानवे हजार नौ सौ इक्यानवे क्विंटल प्याज की आवक हुई। यहां भी बम्पर आवक की वजह से दाम एक सौ रुपये प्रति क्विंटल ही रह गया। संगमनेर मंडी में ग्यारह हजार छह सौ नवासी क्विंटल प्याज बिकने के लिए आया। यहां पर भी न्यूनतम दाम एक सौ रुपये क्विंटल ही रह गया। इसी तरह सटाना मंडी में भी एक सौ रुपये क्विंटल ही दाम था। यहां पाँच हजार बीस क्विंटल की आवक हुई थी। Bureau report, Market Times TV.